तो दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि यह एक फिल्म capacitor है और यह एसी सर्किट में यूज होता है। तो दोस्तों क्या आपको पता है कि इसमें जो कोड लिखा हुआ रहता है, नंबर्स लिखा हुआ रहता है, उसका अर्थ क्या होता है, किस तरह से इसका वैल्यू निकाला जाता है, तो इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर कुछ capacitor देख सकते हैं, इसमें 205 के 450 वोल्ट, 255 के 450 वोल्ट, 305 के दो सौ चार सौ पचास वोल्ट, इस तरह से इसमें लिखा हुआ है। और कोई capacitor में इस तरह से लिखा हुआ रहता है एक सौ पाँच जे दो सौ पचास वोल्ट, एक सौ पचपन जे चार सौ पचास वोल्ट, दो सौ पचपन जे चार सौ पचास वोल्ट। तो दोस्तों कोई कोई capacitor में अंकों के साथ के लिखा हुआ रहता है और किसी अंकों के साथ जे लिखा हुआ रहता है। दोस्तों इसका अर्थ क्या होता है यह भी मैं आपको इस video में बताने वाला हूं और इसका वैल्यू किस तरह से आप निकाल सकते हैं इसका बहुत ही आसान तरीका मैं आप लोगों को इस video में बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों यहाँ पर आप दो capacitor देख सकते हैं, एक capacitor में 255 के 450 वोल्ट लिखा हुआ है और दूसरे capacitor में 155 जे 450 वोल्ट लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसमें जो के और जे लिखा हुआ रहता है उसका अर्थ क्या होता है उसे यहाँ पर समझ लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर समझते हैं। तो दोस्तों जे का अर्थ होता है प्लस माइनस फाइव परसेंट, यानी कि capacitor का जितना वैल्यू होता है उसमें पावर स्टोर करने की जितना क्षमता होता है उसमें पाँच परसेंट कम या ज़्यादा हो सकता है। और के का अर्थ होता है प्लस माइनस दस परसेंट, यानी कि capacitor का जितना वैल्यू होता है, जितना उसमें पावर स्टोर करने की क्षमता होता है उसमें दस परसेंट कम या ज़्यादा हो सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार से के और जे का अर्थ होता है, आप इसे याद रखिएगा। आप दोस्तों इसके बाद इसका जो वैल्यू किस तरह से आप निकाल सकते हैं इसे आपको बताएंगे, बहुत ही आसान तरीका। तो इसमें दो सौ पचपन लिखा हुआ है तीन डिजिट में और इसमें एक सौ पचपन लिखा हुआ, तो इसका वैल्यू किस तरह से निकालते हैं इसे आपको बताएंगे। तो दोस्तों उससे पहले आपको जो capacitor मापने की इकाई होती है फैराड, उसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है, उसके बिना आप capacitor का वैल्यू नहीं निकाल सकते। तो दोस्तों हम यहाँ पर आपको बताएंगे कि फैराड का जो इकाई होता है उसके बारे में सबसे पहले आपको बताएंगे। तो चलिए आपको बता देते हैं। तो दोस्तों एक फैराड बराबर होता है एक हज़ार यू एफ यानी कि माइक्रो फैराड का, और एक माइक्रो फैराड बराबर होता है एक हज़ार nf यानी कि नैनो फैराड का, और एक नैनो फैराड बराबर होता है एक हज़ार pf यानी कि पिको फैराड का। दोस्तों इस बात को आप याद रखिएगा, इसके बगैर आप किसी भी जो फिल्म capacitor होता है उसमें लिखे अंकों का वैल्यू नहीं निकाल सकते। तो दोस्तों फैराड का सबसे बड़ी इकाई होता है वह फैराड होता है। फैराड एक बहुत बड़ा इकाई होता है और इसका जो सबसे छोटा इकाई होता है वह pf होता है, पिको फैराड। तो चलो तो हम यहाँ पर इसका वैल्यू किस तरह से निकालते हैं आपको बताते हैं। तो यहाँ पर एग्जांपल के थ्रू हम यहाँ पर एक capacitor ले लेते हैं, इसमें दो सौ पचपन के लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, लेफ्ट से पहले और दूसरे अंकों को आपको सेम टू सेम लिखना है और तीसरे अंकों में जितना भी वर्ड हो, जितना भी अंक हो, यानी कि इसमें पाँच है तो आपको पाँच जीरो लगाना है, अगर चार रहेगा तो चार जीरो लगाना है, दो रहेगा तो दो जीरो लगाना है। तो इसमें दो सौ पचपन यानी कि पच्चीस को आपको सेम टू सेम लिखना है और तीसरे अंक को आपको ज़ीरो लगाना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसका वैल्यू पच्चीस लाख पी एफ निकल कर सामने आता है। आप इसे 25 लाख पी एफ भी समझ सकते हैं इसका जो वैल्यू से। और अगर आप इसे नैनो फैराड में कन्वर्ट करना चाहते हैं, क्योंकि पी एफ एक बहुत छोटी इकाई है, उसके ऊपर नैनो फैराड आता है, तो आप 1000 से भाग कर दें इस 25 लाख को, तो जो अंक निकल कर सामने आएगा वह नैनो फैराड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिवाइड करने पर दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ एन एफ निकल कर सामने आता है। तो आप इस capacitor का जो वैल्यू है उसे 2500 नैनो फैराड भी कह सकते हैं। और अगर आप इसको भी माइक्रो फैराड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप इसको फिर से 1000 से डिवाइड कर दें, क्योंकि पिको फैराड से बड़ा होता है नैनो फैराड और नैनो फैराड से बड़ा होता है माइक्रो फैराड। तो हम यहाँ पर 2500 जो नैनो फैराड है उसे 1000 से डिवाइड कर देते हैं, जिससे कि यह माइक्रोफैराड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर इसको एक हज़ार से डिवाइड कर देते हैं और जो आंसर निकल के आएगा वह माइक्रोफैराड में इसका वैल्यू होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर दो दशमलव पाँच यू एफ यानी कि दो दशमलव पाँच माइक्रोफैराड इस capacitor का वैल्यू निकल कर सामने आता है। और इस तरह से आप इसका जो वैल्यू उसे सॉर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से अगर आपका capacitor में कोई भी अंक लिखा हुआ है, एक सौ पाँच जे लिखा हुआ है, तो आपको पहले और दूसरे अंक को सेम लिखना है और तीसरे अंक में जितना भी वह अंक रहेगा उतने आपको ज़ीरो लगाना है, इस तरह से कन्वर्ट करना है। दोस्तों इस capacitor के वैल्यू को आप दो दशमलव पाँच माइक्रोफैराड कह सकते हैं, दो दशमलव पाँच किलोवाट नैनोफैराड कह सकते हैं, या पच्चीस हज़ार पच्चीस सौ नैनोफैराड कह सकते हैं, या पच्चीस लाख पी ओ पी एफ यानी कि पिको फैराड भी कह सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस video में कुछ जानकारी सीखने को जरूर मिला होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।